मानव सम्पदा पोर्टल पर लॉगिन करने में और सेवाकाल विवरण से संबंधित सारी समस्याओं का हल आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाला है, क्योंकि मानव सम्पदा पोर्टल पर सर्वर शिफ्टिंग का कार्य काफ़ी हद तक पूर्ण किया जा चुका है। अब आपको कोई परेशानी नहीं होगी। इस वीडियो में हम जो प्रमुख बातें जानने वाले हैं वो इस प्रकार हैं। सबसे पहला है इसमें कि अगर आप पहली बार लॉगिन कर रहे हैं तो आप कैसे लॉगिन करेंगे, आप इस वीडियो में जान पाएंगे। दूसरा है कि अगर आप अपना पासवर्ड भूल गए हैं तो आप कैसे लॉगिन करेंगे, वो भी आप इस वीडियो के माध्यम से जान पाएंगे। तीसरा है कि मानव सम्पदा पोर्टल पर आप अपनी सर्विस बुक को कैसे देख पाएंगे। चौथा है कि आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर कैसे अपडेट करें। अगर आपका पुराना नंबर बंद हो चुका है और आप नया नंबर अपडेट करवाना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे। पांचवा है upload Documents, कि अगर आप अपने एकेडमिक या किसी अन्य तरह का जो Documents है उसको अपडेट करना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे। और सबसे लास्ट जो आज हम जानने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से वो है अपडेट ऑब्लिक चेंज पासवर्ड, कि अगर आप अपने पासवर्ड को अपडेट करना चाहते हैं या अपने पासवर्ड को चेंज करना चाहते हैं तो आप मानव सम्पदा पोर्टल के साइट पे इसे कैसे करेंगे। तो देखिए, ये सब कार्य करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के किसी ब्राउज़र में जाना होगा। आप गूगल क्रोम ब्राउज़र में भी जा सकते हैं या अगर आपके मोबाइल में कोई और ब्राउज़र है तो आप उसमें भी जा सकते हैं। जैसे देखिए, मैं गूगल ब्राउज़र पे हूँ, तो इसके सर्च बार में आपको टाइप करना होगा E H R M S, space देना है आपको, फिर यू पी लिखना है, उत्तर प्रदेश। इसको आपको सर्च करना है। जैसे आप इसे सर्च करेंगे आपके सामने एक पेज खुल के आएगा। इसमें देखिए सबसे ऊपर लिखा हुआ है मानव सम्पदा, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये मानव सम्पदा का होम पेज, जो मानव सम्पदा पोर्टल है, वो आपके पास यहाँ पर खुल के आ गया है। अगर आप पहली बार लॉगिन करने जा रहे हैं या आपने इससे पहले भी लॉगिन किया है तो आपको यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है E H R M S login, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक पेज खुल के आएगा, आपको लॉगिन करने के लिए एक पेज खुल के आएगा। इसमें सबसे ऊपर लिखा हुआ है डिपार्टमेंट नेम, यहाँ आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश के सभी कर्मचारियों का जो डिपार्टमेंट है वो खुल के आएगा। आप यहाँ पर पढ़ लीजिए। जैसे सबसे पहले एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, तो जैसे मैं बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट का हूँ तो ये देखिए यहाँ पर बेसिक एजुकेशन है, मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा। जैसे आपने यहाँ पे क्लिक किया आपको अगली रो पे आना है। यहाँ पर लिखा हुआ है डायरेक्टरेट ऑब्लिक हेडक्वार्टर। देखिए बेसिक शिक्षा एजुकेशन के जो डायरेक्टरेट हैं वो यहाँ पर लिखा हुआ आ गया है, डायरेक्टरेट ऑफ बेसिक एजुकेशन। अब देखिए अगली रो में आपको अपना यूज़र आईडी भरना है। जो आपको डिपार्टमेंट से यूज़र आईडी मिला हुआ है उसको आपको यहाँ पर एंटर करना पड़ेगा। अब आप यहाँ पर अपनी जो यूज़र आईडी है उसे एंटर कर दीजिए। मैं अपनी यूज़र आईडी यहाँ पर फिल कर देता हूँ। अब देखिए अगला जो रो है उसमें पासवर्ड लिखा हुआ है, तो अगर आपने बाय डिफ़ॉल्ट अपना पासवर्ड सेव किया हुआ तो वो ऑलरेडी यहाँ पर एंटर हो जाएगा। फिर उसके बाद नीचे कैप्च है, फिर ये कैप्च आप यहाँ पर एंटर कर दीजिए। तो देखिए मैं यहाँ पर कैप्च को एंटर कर देता हूँ। यहाँ पर जो कैप्च लिखा हुआ है वो है नाइन, फिर कैपिटल एम है, फिर स्मॉल के है, फिर सेवन है, फिर स्मॉल are है और फिर स्मॉल एस है।
देखिए, आपको एक और बात बतानी है कि अगर आप अपना पासवर्ड भूल गए हैं तो डिपार्टमेंट की तरफ से जो पासवर्ड जनरेट हुआ है उसमें आपके नाम के शुरू के थ्री कैपिटल लेटर्स, उसके बाद बर्थ ईयर है। अगर आप पासवर्ड वाले सेक्शन में इसे डालेंगे, उसके बाद आप कैप्च एंटर करेंगे और उसके बाद नीचे लॉगिन कर देंगे तो आपका ये लॉगिन हो जाएगा। दूसरी बात कि अगर आप अपना पासवर्ड भूल गए हैं तो आपको करना क्या है कि आप अपनी यूज़र आईडी को डालिए, पासवर्ड वाले सेक्शन को खाली छोड़ दीजिए, कैप्च को एंटर कर दीजिए, नीचे फॉरगेट पासवर्ड पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे तो जो आपका नंबर रजिस्टर्ड है उस पर आपका पासवर्ड पहुंच जाएगा। फिर वो पासवर्ड आप वहां से देख के यहाँ पर एंटर कर दीजिएगा पासवर्ड वाले सेक्शन में। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जो ग्रीन स्ट्रिप पे लॉगिन लिखा हुआ है, यहाँ लॉगिन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक पेज खुल के आएगा। देखिए इस पर क्या लिखा हुआ है, department of directorate of basic education Uttar Pradesh. और देखिए यहाँ पर ये आपका डेटा खुल गया है पूरा। तो देखिए अब देखिए अगर आपको अपनी सर्विस बुक देखनी है या आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर अपडेट करना है, अपने Documents को अपलोड करना है, या अगर आपको अपने पासवर्ड को चेंज करना है, तो इन सब के लिए आपको यहाँ पर देखिए जनरल लिखा हुआ है, इस जनरल पे क्लिक करना है। जैसे आप जनरल पे क्लिक करेंगे, देखिए इसमें सबसे पहले लिखा हुआ है माई प्रोफाइल। यहाँ माई प्रोफाइल पे आप क्लिक करेंगे। देखिए जैसे आपने माई प्रोफाइल पे क्लिक किया, यहाँ पर लिखा हुआ आया है एम्प्लॉय डैशबोर्ड। ये एम्प्लॉय का डैशबोर्ड है। देखिए इस पर क्या क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले लिखा हुआ है एम्प्लॉय पोस्टिंग डिटेल, कि एम्प्लॉय इस समय कहाँ पर पोस्टेड है वो डिटेल यहाँ पर फीड है। देखिए अब आपको यहाँ पर देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है व्यू सर्विस बुक, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका जो सर्विस बुक वाला पेज है वो यहाँ पर खुल के आएगा। देखिए इस पर लिखा हुआ है सर्वर एरर ऑब्लिक एप्लीकेशन। बस अभी यही छोटी सी कमी बाकी है सर्वर अपडेट होने में, कुछ ही दिनों में ये भी शॉर्ट आउट हो जाएगी। फिर आप अगर दोबारा इसको लॉगिन करेंगे एक आध दिन या दो चार दिन बाद, तो आपको अपनी सर्विस बुक यहाँ पर दिखने लगेगी। यहाँ पर हम कट कर देते हैं। उसके बाद नीचे देखिए आपको नीचे आना है, यहाँ पर लिखा हुआ है अपडेट कॉन्टैक्ट डिटेल, कि आपको अपना जो कॉन्टैक्ट डिटेल है वो अपडेट करना है। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, देखिए आपके सामने कॉन्टैक्ट अपडेट करने के लिए पेज आया हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है अपडेट एम्प्लॉय कॉन्टैक्ट डिटेल। तो देखिए यहाँ पर क्या देखिए आप उत्तर प्रदेश लिखा हुआ है, डिपार्टमेंट लिखा हुआ है, आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है प्रेजेंट कॉन्टैक्ट डिटेल। अब आप जो भी नंबर मानव सम्पदा पोर्टल की साइट पे अपडेट करना चाहते हैं वो नंबर आप यहाँ पर एंटर कर दीजिए। तो देखिए जैसे मैं अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर लिख देता हूँ, तो ये मैंने अपना नया मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर कर दिया है। देखिए नीचे आपका ऑलरेडी वो नंबर अपडेट है जो आपका फीडिंग के टाइम पे था, और नीचे देखिए ईमेल एड्रेस है, तो चाहे तो आप यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस भी लिख के अपडेट कर सकते हैं।
देखिए अब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है देखिए परमानेंट कॉन्टैक्ट डिटेल। तो अगर आप चाहें तो आप अपना वही जो आपने अभी नया नंबर अपडेट किया तो वही नंबर आप यहाँ पर फिर से एंटर करके अपडेट कर सकते हैं। और देखिए सबसे नीचे आपका लिखा हुआ है अपडेट। आप जब अपडेट पे क्लिक करेंगे तो जो आपका नया नंबर और ईमेल आईडी है वो आपकी मानव सम्पदा पोर्टल की साइट पे अपडेट हो जाएगी। मैं अपडेट पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैंने अपडेट पे क्लिक किया, देखिए एक मैसेज आया हुआ है, data has been successfully updated. तो आपको यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है। अब देखिए हमारा जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो अपडेट हो चुका है। अब हम यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, अपलोड स्कैंड साइंड, कि अगर आप अपने साइन को भी क्या करना चाहते हैं, आप न, कोई नया साइन है उसको अपडेट करना चाहते हैं, आपका जो signature है, तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आपने यहाँ पे क्लिक किया तो आपके सामने एक पेज खुल के आया, इस पर लिखा हुआ है देखिए अपलोड स्कैंड signature. तो इसके लिए क्या करना है आपको कि पहले से ही आपको एक पन्ने पे अपना signature कर लेना है और उसकी एक फ़ोटो खींच लीजिएगा। फिर देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए चूज़ फाइल, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए अगर आप तुरंत उस इमेज को खींचना चाहते हैं तो देखिए सबसे पहले कैप्चर इमेज है, आप उस यहाँ से खींच के इसको यहाँ पर upload कर सकते हैं। या आपने पहले से ही फ़ोटो खींच के अपने मोबाइल में सेव किया हुआ है तो आप माई फाइल पे क्लिक करेंगे और उसके बाद आप क्या करेंगे, जैसे ही उस signature वाले फ़ोटो को सेलेक्ट करेंगे वो यहाँ पर आपके फाइल अटैचमेंट में यहाँ चूज़ फाइल में यहाँ पर आके फीड हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, सबसे नीचे लिखा हुआ है अपलोड स्कैंड signature, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जो आपका नया signature है वो अपडेट हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से हमारा जो signature है वो भी अपडेट हो जाएगा। अब देखिए इसके नीचे जब आप आएंगे तो लिखा हुआ है देखिए अपलोड ट्रेनिंग डिटेल्स। तो जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जो भी आपने ट्रेनिंग, जैसे अभी आपने दीक्षा की ट्रेनिंग ली थी, तो ये सारी जो ट्रेनिंग्स है अगर आप यहाँ पर फीड करना चाहते हैं तो आप इस वाले पेज में वो ट्रेनिंग यहाँ पर फीड कर सकते हैं। आप डिपार्टमेंट की तरफ से कहीं अब्रॉड गए हैं तो आप यहाँ पर देखिए अब्रॉड लिखा हुआ है, यहाँ पर भी क्लिक करके और जो ट्रेनिंग आपने ली थी उसे यहाँ पर फिल कर सकते हैं और अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए सेव का बटन है, यहाँ सेव कर देंगे तो जो भी आपने ट्रेनिंग ली है वो यहाँ पर फीड हो जाएगी। इसके बाद देखिए क्या है अपलोड Documents, तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। जैसे ही आपने upload Documents पे क्लिक किया तो जो भी आपके एकेडमिक Documents हो, चाहे इसके अलावा कोई Documents हो, देखिए यहाँ पर दो ऑप्शन है, एक है एजुकेशनल Documents और दूसरा है अदर Documents। तो पहले मैं एजुकेशनल Documents पे क्लिक करता हूँ तो देखिए नीचे लिखा हुआ है सर्टिफिकेट टाइप, कि एजुकेशनल Documents में कौन कौन से सर्टिफिकेट है जिसे आप upload करना चाहते हैं। तो जब आप सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे तो वो सारे आपके जो Documents है वो यहाँ पर आ जाएंगे कि क्लास फिफ्थ का, क्लास एट का है ना। और इस टाइप से देखिए ये बीए है, बीएससी है, बीकॉम है, तो जो भी आपकी एकेडमिक डिग्री हैं, जो आप जो भी एकेडमिक जो सर्टिफिकेट्स हैं वो आप यहाँ पर upload कर सकते हैं। तो उसके लिए करना क्या होगा आपको, जैसे हाई स्कूल का सर्टिफिकेट है उसे अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए इशू डेट लिखा हुआ है, तो यहाँ पर आपको डेट डालना होगा, फिर सर्टिफिकेट नंबर डालना होगा, फिर डिस्क्रिप्शन डालना होगा, फिर Documents फाइल। अब देखिए यहाँ पर चूज़ फाइल लिखा हुआ है, तो आप पहले से क्या करिएगा उसकी फ़ोटो खींच के और अपनी गैलरी में सेव कर लीजिएगा। फिर यहाँ पर चूज़ फाइल पे आपको क्लिक करना है वो आपको आपकी गैलरी पे पहुंचाएगा, वहाँ से आप उस हाई स्कूल का जो सर्टिफिकेट है उसे सेलेक्ट कीजिएगा और वो यहाँ पर फीड हो जाएगा। और सबसे लास्ट में आपको सबमिट पे क्लिक करना है। बस आप यहाँ पर क्या करेगा कि जैसे आपने हाई स्कूल का जो Documents है वो एक बार में आप उसको यहाँ पर सेव कर देंगे। जब आपको इंटर का, का जो सर्टिफिकेट है उसे अपलोड करेंगे, आपको फिर से upload Documents पे जाना होगा, फिर आपको यही प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा। तो इस तरह से आप एक एक करके सारे Documents यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो अदर Documents है उस पर हम क्लिक करते हैं। तो अदर Documents पे जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए Documents टाइप पे जब क्लिक करेंगे, सेलेक्ट करेंगे तो देखिए जैसे आपका पैन नंबर है और ड्राइविंग लाइसेंस है, तो इन दोनों को भी आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, अटैच या सेव कर सकते हैं मानव सम्पदा पोर्टल की साइट पे। अब देखिए हम नीचे आते हैं तो यहाँ पर लिखा है अपडेट पासवर्ड, ये इंपॉर्टेंट है, इसे थोड़ा सा आप समझ लीजिए कि अगर आप अपने पासवर्ड को अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको अपना करंट पासवर्ड लिखना है, उसके बाद आपको न्यू पासवर्ड लिखना है, फिर यहाँ पर कन्फर्म न्यू पासवर्ड लिखना है और उसके बाद ये जो कैप्च है वो यहाँ नीचे एंटर करके और आपको सेव पे क्लिक कर देना है। तो इस तरह से जो आपका नया पासवर्ड होगा वो भी आपके मानव सम्पदा पोर्टल पर सेव हो जाएगा। तो इस तरह से आपने देखा कि अगर आप पहली बार लॉगिन करना चाहते हैं या अगर आप अपने पासवर्ड को भूल गए हैं, आप अपनी सर्विस बुक को देखना चाहते हैं, या अगर आप अपने कॉन्टैक्ट नंबर को अपडेट करना चाहते हैं, या अगर आप अपने Documents को अपलोड करना चाहते हैं, या अगर आप अपने पासवर्ड को चेंज करना चाहते हैं, तो वो बहुत आसान तरीके से आप अपने मोबाइल के थ्रू ये सारे काम कर सकते हैं। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि मेरे द्वारा जो नेक्स्ट वीडियो अपलोड किया जाएगा उसकी नोटिफिकेशन आपको प्रॉपरली मिल जाए। Thank you so much.